राम मंदिर के आगे बॉलिवुट ने लगाया जैश्री राम का नारा प्राण पतिष्ठा हुई तो घंती बजाते दिखे रंबीर आयुश्मान भारी भीड में जाकर सितारू निकिये राम लला के दर्शन रंबीर आलियो और विकी कट्रीना जपते दिखे राम का नाम जी हाँ यू तो बीते दिन से ही राम की नगरी आयोध्या से एक के बाद एक ऐसे खास नजारे दुनिया के सामने आ रहे हैं जिन्हें देख हर कोई बस मंत्र मुगधी हुए जा रहा है अखिर 22 जन्वरी को जगत के प्यारे और अवध की राज तुलारे राम लल्ला अपने धाम जुपधारे हैं विधी विधान और ढोल नगाडे के साथ आयोध्या के राजा का उनकी राजियों में स्वागत किया गया देश की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और महिंत पुजारियों ने मिलकर बीते दिन भव्य राम मंदिर में राम लल्ला की प्राण पतिष्ठा की और इस अतिहासिक पल का गवह बनने बॉल्वर जगत से भी कई सितारे पहुचे महनायक अमिताब बच्चन से लेकर माधुरी देख्षित, कंगनर अनौत, रणबीर आलिया और वोकी कट्रीना समीत कई सलेप्स राम मंदिर में हुई प्राण पतिष्ठा के महमान बने थे वहीं जब राम लल्ला के प्राण पतिष्ठा का कारिक्रम समपन हुऊ तो मंदिर के प्राणगड में मौझूद सभी महमानों ने जैश्री राम की नारे भी लगाए जिसमें सबसे आगे बॉल्लिवड इंडस्ट्री के सितारे रहे जी हां रणबीर कपूर, आलिया भाट, विकी कॉशल और कट्रीना क्याफ को एक साथ राम नाम जबते हुए देखा गया है जिसका नजारा आप फिल्म मेकर रोहित शेट्टी के शेयर किये गए इस वीडियो में साफ तोर पर देख सकते हैं वीडियो में देखा ज़ा सकता है कि जब आसमान में एक हैलिकॉप्टर फूल बरसा रहा होता है तो उसके बाद सभी आक्टर्स एक साथ जैश्री राम के नारे लगाने लग जाते हैं इस वीडियो को आक्टर्विकी कौशल बना रहे थे जिसमें उनके साथ रनवीर कपूर, आलिया भर्ट, कट्रीना क्याफ, आईश्मान खुराना और रोहित शेट्टी भी पीछे खाड़े हुए थे और जैश्री राम का नारा लगा रहे थे सभी के चेहरे पर इस दोरान एक अलग ही खुशी नज़र आ रही थी इस वीडियो में भले ही इन स्टार्स की आवास सुनाई नहीं दी क्योंकि वीडियो के बैक्ग्राउंड में जैश्री राम, जैश्री राम गाना बज़ रहा है लेकिन इस दोरान ये स्टार्स ट्रेडिशनल लुक में बड़े ही जोश भरे माहॉल में नज़र आए वहीं अपने वीडियो के काप्शिन में रोहित शेटी ने लिखा है वैसे ना सिर्फ यही बलकि आक्टर आईश्रमान खुराना को भी मंदर में घंटी बज़ाते हुई दिखा गया साथ ही विकी भी राम की भक्ती में लीन होकर उनके नाम के जैकारे लगाते हुई नज़र आए बॉलिवट की इस सभी सितारे एक साथ भक्ती माई होते दिखे आपको बता दे कि राम मंदे में राम लल्ला के विराजमान होने की मुराद बीती कई सद्यों से उनके भक्तों में बनी हुई थी 500 साल की लंबे इंतजार के बाद आयोध्या में राम लल्ला पधारे हैं यही वज़ा है कि इस समय पूरे देश में दिवाली जैसा मोहौल है हर कोई राम मैं हो चुका है प्रभुश्री राम के भक्ती में देश विदेश के लोग रमे हुए हैं वही राम लल्ला की प्रण प्रतिश्टा समारों में एंटरटेन्मिन जगत के नाम इससतारों ने भी शरिकत की इस दोरान सबके चेहरे पर राम लल्ला की आगमन का उत्सा भी नज़र आया था साथ ही सभी को खास तरह का प्रसाथ भी दिया गया था विरो रपोर्ट ए24